ध्यान रखने योग्य ज़रूरी बातें महिलाएं समय निकालकर ज़रूर सुने। नंबर एक, यदि आपके बाल बहुत झड़ रहे हैं और ड्राई हो गए हो तो बहुत ही अच्छा टिप्स आपको बता रही हूँ। सबसे पहले आप छाछ लीजिए, फिर उसमें मुल्तानी मिट्टी डालें और इसका एक पैक तैयार करें। उसे आप जब सिर धोएं तब आधा घंटा पहले सिर में लगा लें और सूख जाने के बाद सिर को धो लें। फ़र्क आपको खुद ही दिख जाएगा। नंबर दो, हरी मेथी के पत्तों की कड़वाहट दूर करने के लिए मेथी के पत्तों को पानी में नमक डालकर थोड़ी देर के लिए रख दीजिए। नंबर तीन, कान में यदि फुंसी हो गई हो तो लहसुन को सरसों के तेल में पकाकर ठंडा कर ले, फिर उसे सुबह, दोपहर और शाम को दो दो बूंद डालने से फुंसी दब जाती है, यानी कि ठीक हो जाएगी। नंबर चार, अजवाइन, सेंधा नमक और हींग सूखा आंवला को एक साथ पीसकर एक ग्राम शहद के साथ चाटें। इससे खट्टी डकारें, अपच जैसी बीमारी से छुटकारा मिल जाता है। नंबर पाँच, दमा रोग में करेले की सब्जी बिना मसाले वाली खाने से फायदा होता है। नंबर छः, हरे धनिए को लंबे समय तक ताज़ा रखने के लिए धोकर पंखे की हवा में सुखा दीजिए। बाद में उसे काट लें और एक डिब्बे में बटर पेपर रखकर धनिए को उसमें डालकर फ्रिज में स्टोर कर दें। नंबर सात, पपीते का सेवन करना शरीर के सेहत के लिए बहुत ही अच्छा है, उतना ही फेस के लिए भी लाभदायक होता है। नंबर आठ, घाव जल्दी भरने में नारियल का तेल बहुत ही मददगार होता है। प्रभावित हिस्सा को पानी से साफ करके और उसे पोंछकर वहाँ नारियल का तेल लगाएं और ऊपर से साफ सूती कपड़ों से बांध दें। एक दिन में तीन बार तेल को लगाएं। नंबर नौ, यदि नींबू का अचार खराब होने लगे तो उसमें थोड़ा सा सिरका डालकर इसे हल्की आंच पर पका लें। ऐसा करने से नींबू का अचार खराब होने से बच जाएगा। नंबर दस, चेहरे पर भाप लेने से चेहरे के रोम छिद्र खुल जाते हैं, चेहरे की गंदगी दूर होती है। जब भी पिंपल्स की समस्या ज़्यादा हो तो चार पाँच दिनों तक एक दिन में दो बार भाप ले, पिंपल्स की समस्या दूर हो जाएगी और चेहरा ग्लो भी करने लगेगा। नंबर ग्यारह, लहसुन की चार से पाँच कली सरसों के तेल में पकाकर जोड़ों पर लगाने से जोड़ों के दर्द में आराम मिलता है। नंबर बारह।
अगर दूध में से जलने की गंध यानी कि स्मेल आ रही हो तो एक पान का पत्ता डालकर एक उबाल लेने से जलने की गंध खत्म हो जाती है।
नंबर तेरह, गोलगप्पे खाने और उसका पानी पीने से ब्लड प्रेशर बैलेंस रहता है और उल्टी, डायरिया, पीलिया और आंतों की सूजन की समस्या से भी राहत मिलती है। नंबर चौदह, मूली का रस पीने से पित्त में पथरी बनना बंद हो जाता है। नंबर पंद्रह, कॉफ़ी पाउडर को तवे पर भूनकर धुआँ करने से मच्छर मक्खी भाग जाते हैं। नंबर सोलह, बथुआ के नियमित सेवन से हाजमा सही रहता है और इसके अलावा यह पेट दर्द में भी लाभप्रद है। नंबर सत्रह, रोजाना सुबह एक टमाटर खाने से बाल जल्दी सफ़ेद नहीं होते हैं। नंबर अठारह, धनिया का रस गंजे सिर में लगाने से बाल जल्दी आना शुरू हो जाता है। नंबर उन्नीस, हाथ पैरों में जैतून के तेल की मालिश करने से हाथ पैर मुलायम और सॉफ्ट हो जाते हैं। नंबर बीस, कच्चा लहसुन में काला नमक लगाकर खाने से एसिडिटी नहीं होती है। नंबर इक्कीस, जो औरतें रात को सोने से पहले एक गिलास दूध में एक चम्मच शहद मिलाकर पीती है तो उनकी स्किन कभी भी रूखी नहीं होती, साथ ही स्किन चमकदार और स्वस्थ रहती है। नंबर बाईस, गुड़हल का फूल हमारे बालों के लिए बहुत ही फायदेमंद होता है। इसको लगाने से बालों की ग्रोथ बढ़ती है, बाल चमकदार भी होते हैं। नंबर तेईस, बर्फ के पानी में तीस मिनट के लिए चेहरे को डुबा कर रखें। ऐसा करने से चेहरे पर झुर्रियाँ नहीं आती हैं और ताजगी भी बनी रहती है। नंबर चौबीस, चोट लग जाने पर कच्ची हल्दी काटकर तेल में मिलाकर चोट वाली जगह पर बांध दें, इससे बहुत आराम मिलता है। नंबर पच्चीस, ठंड के मौसम में बथुआ का सेवन जरूर करना चाहिए और जिनको कब्ज की शिकायत है उनको तो बथुआ रोज खानी चाहिए, इससे कब्ज जल्दी ठीक हो जाती है। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। आज की जानकारी आपको कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर आपको यह जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दें और साथ ही अपनी फैमिली और फ्रेंड्स में ज़रूर शेयर करें, क्योंकि आपका एक लाइक और एक शेयर हमें बहुत मोटिवेट करता है।
ऐसे ही इंफॉर्मेशन वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। साथ ही बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें ताकि मैं जब भी कोई नया वीडियो डालूं तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे।
आप और आपका परिवार हमेशा खुश रहें और स्वस्थ रहें। अपने आसपास सफाई रखें और अपने परिवार का ध्यान रखें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलेंगे इसी तरह की एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, बाय बाय।